और ओज का एक महत्रपूर्ण हस्ताक्षर भूशर त्यागे साहब परमशद्धे अध्यक्ष महोदे देश के बले ही वराइन एक कविगंड कवियात्री द्वाए सम्मुक बैठे हुए हमारे मनीशी स्रोता बंदुओ एवं नोजवान साथियो बहुत अच्छा सुन रहे हैं आप आओ बीच में अच्छा लग रहा है तो खूप तालियां बजा रहे हैं वन्स मोर भी कह रहे हैं ये प्रियाग से रादेश्याम भारती जी आये हैं एक बार ऐसे ही जो है ये राम लीला में रामण का रोल कर रहे थे और रामण का रोल कर रहे थे इस्थितिया उस दिन इनके बध की कथा थी राम ने रामण को मारा इतनी बढ़िया एक्टिंग करके और गिरे कि पब्लिक ने कहा वन्स मोर वन्स मोर और वो फिर खड़े हो गए तो कम से कम आप ऐसा न करें मुझे काविपाट का आदेश हुआ है ये सभी रचनाकार हमारे वरेणे हैं लेकिन मैं बता दूँ ये सब इस जन्म में कविता कर रहे हैं मैं कई जन्मों से यही कारे कर रहा हूँ मेरा नाम भूशन है इसके पहले मैं छटर साल और सिवाजी के महराज के दरबार में कविता करता था और इस जन्म में भारत मा के दरबार में अपनी कुछ तुकबंदियां करता हूँ मैं अभी कभी नहीं बन पाया क्योंकि अभी हमारे महा कभी तुलसीदास जी ने लिख दिया कि कभी नहों नहीं चतुर कहाँ तो जब हमारे दादा ने लिख दिया तो हम कैसे मान लें कि हम हो गए लेकिन बहराल कुछ सिवा में आपके अर्पित है और इस निवेधन के साथ कि पंक्तियां अच्छी लगें तो दोनों हाथ उपर उठा करके आप मुझे आशिरवात देंगे चार पंक्तियां देखिए मैं बिना मतलब की कोई बात नहीं कहता मैं मंच पर आया हूँ तो कुछ संदेश लेकर के आया हूँ और संदेश की बात करता हूँ चार पंक्तियां तेखें निवेधत करता हूँ जो मेरी इच्छा है कि भूखा दिखाई दे बूखा दिखाई दे, ननंगा दिखाई दे भूखा दिखाई दे, ननंगा दिखाई दे, अकोई फसाद और न दंगा दिखाई दे तो देखों जिधर उधर दिखे बस देश भाक्त लोग और सब के घरों पर प्यारा दिखाई दे सब के घरों पर प्यारा तिरंगा दिखाई दे आओ चार पंक्तियां देखें इस दिवाली पर हमने कहा और आप सब को निवेदन दे रहा हूँ, निवेदन कर रहा हूँ आप सब से कि जो मैं कह रहा हूँ उसको मानें कम से कम आप, देखें कि एक मुहिम सक्छम भारत का चला सके एक मुहिम सक्छम भारत का चला सके और जिससे भरत वन्सियों का हो भला सके तो हसते हसते जो सरहद पर जूज गए एक दीप उनकी खातिर भी जला सके एक दीप उनकी खातिर भी जला सके एक दीप उनकी खातिर और देखें कुछ पंक्तियों के साथ मैं बढ़ता हूँ कि सीख लेना मुझे पता है मैं भी सुवे द्याले में कविता पढ़ रहा हूँ कि सीख लेना सच की खातिर जहर पीना कि सीख लेना सच की खातिर जहर पीना मगर विश्का कुछ हिसाब मत लिखना सीख लेना सच की खातिर जहर पीना मगर विश्का कुछ हिसाब मत लिखना और दर्द का पूरा हिसाब लिख देना और रूट कर कुछ बेहिसाब मत लिखना रूट कर कुछ बेहसाब मत लिखना और जहर पीने की कला सुकराद से तुम पूछ लेना और स्वाद मीरा के पदों से जान जाओगे और जब भी जब कभी देखो के गाधी को लहु से तर बतर तुम सत्य क्या शान है पहचान जाओगे सत्य की क्या सान है पहचान जाओगे तो असु लिखना हास लिखना समय का परिहास लिखना मगर उनके दंस का कोई जवाब मत लिखना सीख लेना और सच की खातिर जहर का जो वरण करता मौत उससे दूर कोसों भादती है सच की खातिर जहर का जो वरण करता मौत उससे दूर कोसों भादती है और मिथ्या के लिए जो जी रहे मृत उसके सीख पर ही नाचती है मृत उसके सीख पर ही नाचती है तो सत्य लिखना गान लिखना हर अधर मुस्कान लिखना बूल कर भी जहर पर कोई किताब मत लिखना बूल कर भी जहर पर आउरंत में एक जनगीत आपको सुनाना चाहता हूँ मैं जनगीतों का रशनाकार हूँ देखें एक जनगीत सुना रहा हूँ पूरी धर्ती की रचना सुना रहा हूँ सिर्फ हिंदुस्तान की नहीं आप महसूस कीजिए आप इनुर्शीटी के लोग हैं कि जब धर्ती बनी होगी तो सिर्फ धर्ती ही नहीं बनी धर्ती के साथ प्रकाश आया और प्रकाश ही अकेले नहीं आया साथ में अधेरा भी आया और उसी समय से प्रकाश में और अधेरे का अजुद्ध चला है पूरी धर्ती पर किसी न किसी रूप में प्रकाश का और अधेरे का अजुद्ध चला है लेकिन मेरा अपना मानना है कि प्रकाश कभी पराजित नहीं हो सकता सत्य कभी पराजित नहीं हो सकता और तब प्रकास ही अपनी बात कहता है कि मैं कौन हूँ, कहां हूँ, किन जगहों पर हूँ और वो जब बोलेगा तो मैं का उचालन करेगा और जब तुम का उचालन करेगा समझ लीजीगा पूरी धर्ती के लोगों के लिए कह रहा है पंक्तिया निवेदित हैं देखें आप, थोड़ा सा अपने हाथ खोलें और मेरे साथ बहें कि मैं जनजन में, मैं घर घर में मैं जनजन में, मैं घर घर में मैं धर्ती पर, मैं अंबर में मैं माता की हर सांस में हूँ मैं पिता के हर उच्छास में हूँ मैं बहनों की हरवास में हूँ, मैं भाई के विश्वास में हूँ, मैं प्रेम जलित परिभाशा हूँ, मैं दुनिया की अविलाशा हूँ, मैं ब्रमरों में, मैं फूलों में, मैं काटों में, मैं सूलों में, मैं बच्चों की किलकारी में, मैं फूलों की फुलवारी में, मैं सागर की हल चल में हूँ, मैं नदियों के कल कल में हूँ, मैं कलियों के हर रूप में हूँ, मैं सुबह सुबह की धूप में हूँ, तो तुम यदियारों के सौदागर, तुम यदियारों के सौदागर, मैं जग जोतित करने वाला। आलोक नहीं मरने वाला, आलोक नहीं मिटने वाला, आलोक नहीं मिटने वाला। दूसरा चित्र देखें आप। मैं रिशियों के तप त्याग में हूँ, मैं यवदपुरी में राम राम, मैं व्रिंदावन में श्याम श्याम, मैं महामुनी उपकारी हूँ, मैं महामुनी उपकारी हूँ, मैं चक्र सुदर संधारी हूँ, मैं अन्शुमान के साथ रहा, मैं हनुमान के माथ रहा, मैं सत्यनिष्ठ सन्यासी में, मैं व्रिंदावन में काशी में, मैं व्रिंदावन में काशी में, तो तुम्रावन की प्रियलंका हो, तुम्रावन की प्रियलंका हो, मैं उसे दहन करने वाला, आलोक नहीं मरनेवाला, आलोक नहीं मितने वाला, आलोक नहीं मितने वाला और अंतिम चित्र, आप सभी मनीशियों को समर्पित करता हूँ, देखें आप कि मैं कनकन का अनुरागी हूँ, मैं स्वयम बहुत बढ़ भागी हूँ, मैं स्वयम बहुत बढ़ भागी हूँ मैं धर्म यर्थ मैं मोक्ष काम, मैं स्वर्ग और बैकुंठ धाम मैं स्वर्ग और बैकुंठ धाम, मैं स्वर्ग और बैकुंठ धाम मैं सामवेद के गान में हूँ, मैं सामवेद के गान में हूँ, मैं राधा के मुस्कान में हूँ मैं राधा के मुस्कान में हूँ मैं ही उत्तर मैं ही सवाल मैं ही कालों का महाकाल मैं व्यक्त नहीं मैं पीला से संतफ्त नहीं मुझ में लए हो जाता जहान मुझ से फिर होता नौ विहान मुझ से फिर होता नौ विहान तो तुम पीला के संभाह को तुम पीला के संभाह को मैं उसे शमन करने वाला आलोक नहीं मरने वाला आलोक नहीं मरने वाला आलोक नहीं मितने वाला क्या केने क्या केने क्या केने